Hello एवरीवन, आज हम लोग लेक्चर नंबर सेवन देखने जा रहे हैं। आई होप आप पीछे वाले सारे लेक्चर कवर कर चुके होंगे। आज से लेक्चर आपको बहुत ही ध्यानपूर्वक देखना होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ से न्यूमेरिकल बनेंगे और जब तक आप समझेंगे नहीं तब तक आपसे बनेगा नहीं। तो आइए स्टार्ट करते हैं, बेयरिंग क्या है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक चलने वाला है, ठीक है। अभी थोड़ा सा वेट कीजिए, एक एक आध टॉपिक के बाद आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक चलेगा, वो आपको बोर्ड पे बताएंगे, ठीक है। एक का क्वेश्चन कर करके बताएंगे लेक्चर नंबर एट से, ठीक है। बोर्ड पे कैलकुलेट करके सिखाएंगे। यहाँ पे अभी लेक्चर नंबर सेवन में आसान आसान क्वेश्चन है तो पीडीएफ पे ही बता देते हैं। तो बेयरिंग क्या है, तो it is defined as an angular difference between two reference meridians, meridian should be same. जैसे आपको बेयरिंग्स क्या है, तो यहाँ पे आप मेरिडियंस पढ़ते आए होंगे, तो मान लीजिए टू सेम मेरिडियन, जैसे ट्रू मेरिडियन हो या मैग्नेटिक मेरिडियन हो या ग्रिड मेरिडियंस हो या आर्बिट्री मेरिडियन, जो भी मेरिडियन हो, दो सेम मेरिडियन के एंगुलर डिफरेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, बेयरिंग्स बोलते हैं। जैसे मान लीजिए कोई मेरिडियन से है, कोई मेरिडियन से यहाँ पे बी है, ये दोनों के बीच जो एंगुलर डिफरेंस होता है, एंगुलर डिफरेंस होता है, उसी को हम लोग बेयरिंग के बारे में पढ़ने वाले हैं, इसी को बेयरिंग बोलते हैं, ठीक है। दो मेरिडियन के बीच के एंगुलर डिफरेंस, एंगुलर डिफरेंस को हम लोग क्या कहते हैं, बेयरिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे इसको इस तरह से बोल सकते हैं कि it is defined as an angular difference between two reference meridians, meridians should be same, ठीक है। दो मेरिडियंस के बीच के एंगुलर डिफरेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, बेयरिंग्स बोलते हैं। और डेजिग्नेशन ऑफ बेयरिंग्स दो तरह के होता है, क्वाड्रेंटल और क्वाड्रेंटल और रिड्यूस बेयरिंग सिस्टम होता है, एक होल सर्कल बेयरिंग सिस्टम होता है, ठीक है। तो क्वाड्रेंटल में क्या करते हैं हम लोग, जीरो से नाइन्टी डिग्री के बीच लेते हैं और इसमें जीरो से थर्टी थर्टी सिक्सटी डिग्री के लेते हैं, थ्री सिक्सटी डिग्री का लेते हैं। जैसे मान लीजिए कोई ए पॉइंट है, ठीक है, ए है, तो उसको मेजर करना है तो नॉर्थ टू ईस्ट बोलेंगे, नॉर्थ टू ईस्ट बोलेंगे, ठीक है। अगर डी पॉइंट को मेजर करना है तो नॉर्थ टू वेस्ट बोलेंगे, नॉर्थ टू वेस्ट, क्योंकि ये नॉर्थ है, ये ईस्ट होता है, ये साउथ होता है, ये क्या होता है, वेस्ट होता है। तो नॉर्थ टू ईस्ट, अगर ए पॉइंट को अगर पढ़ना है तो क्या बोलेंगे, नॉर्थ टू ईस्ट, जितना डिग्री हो, मान लीजिए पाँच डिग्री हो तो पाँच डिग्री नॉर्थ टू ईस्ट, ठीक है। अगर हमको डी को मेजर करना, डी को पढ़ना है, ये मान लीजिए दस डिग्री पे, तो क्या बोलेंगे, नॉर्थ टू वेस्ट दस, दस डिग्री पे, ठीक है। अब आते हैं बी पॉइंट को लेते हैं, तो ये नॉर्थ से नहीं मेजर करेंगे, अब साउथ से मेजर करेंगे। नॉर्थ से करने आएंगे तो नाइन्टी, नाइन्टी एट डिग्री तक होना चाहिए ना, यहीं तक मेजर कर पाएंगे। इसके बाद के एंगल को आप मेजर नहीं कर सकते नॉर्थ से, इसके बाद के एंगल को आप मेजर नहीं कर सकते नॉर्थ से, तो इसलिए इसको किससे मेजर करेंगे, साउथ से करेंगे। तो साउथ से कितना, साउथ टू ईस्ट, मान लीजिए यहाँ पे पंद्रह डिग्री है तो साउथ टू ईस्ट पंद्रह डिग्री, ठीक है। इधर पढ़ेंगे तो south to south south to west जितना डिग्री दिया रहेगा, मान लीजिए यहाँ बीस डिग्री दिया है तो कैसे कैसे पढ़ेंगे इस लाइन को, सी लाइन को कैसे पढ़ेंगे, साउथ टू वेस्ट बीस डिग्री पे, ठीक है। तो ये नब्बे, जीरो से नब्बे डिग्री होता है, जिसको हम लोग क्वाड्रेंटल बेयरिंग बोलते हैं। होल सर्कल बेयरिंग में क्या होता है, नॉर्थ से ही मेजर कीजिए, ए पॉइंट को मेजर कीजिए, north to east theta one, ठीक है, मतलब कोई भी एंगल। फिर अगर इस पॉइंट को करना है तो नॉर्थ से ही मेजर कर रहे हैं थीटा टू, थीटा टू, ठीक है। अगर सी को मेजर करना है तो नॉर्थ से ही कर रहे हैं, जिसको थीटा थ्री बोल रहे हैं। डी को कर रहे हैं तो नॉर्थ से ही कर रहे हैं, नॉर्थ से ही कर रहे हैं इसको मेजर, ठीक है। तो नॉर्थ से ही मेजर किया जाए, यानी तीन सौ सिक्स, थ्री सिक्सटी पे रोटेट कर रहा है। अगर हम बात करें डी पॉइंट को, डी पॉइंट को तो कितना होगा, तो यहाँ से यहाँ तक कितना होता है, दो सौ सत्तर डिग्री होता है, दो सौ सत्तर डिग्री अब प्लस ए थीटा, ठीक है, ए थीटा। तो इसको हम डी को कैसे लिख सकते हैं, दो सौ सत्तर डिग्री प्लस थीटा, ठीक है। ये जो थीटा है यहाँ तक तो हमको मालूम है दो सौ सत्तर होगा, ये नहीं मालूम है कितना होगा, तो इसको थीटा बोल दिए। तो इसमें दो सौ सत्तर डिग्री प्लस थीटा, यानी कहाँ तक रोटेट कर रहा है, zero to sixty thirty three sixty degree, ठीक है। तो ये हो गया होल सर्कल बेयरिंग, ये इसको क्वाड्रेंटल और रिड्यूस बेयरिंग सिस्टम, ठीक है। तो हम लोग जो क्वेश्चन बनाते हैं उधर, आ, अभी एक आपके सेमेस्टर में जो क्वेश्चन आते हैं ये इसी पे आएंगे, इसी पे फोर बेयरिंग बैक बेयरिंग करके बनाएंगे हम लोग होल सर्कल बेयरिंग सिस्टम पे, ठीक है। तो आइए देखते हैं, बहुत आसान लगेगा, अभी देखने में हार्ड लग रहा हो, क्वेश्चन बहुत ही आसान होता है, ठीक है। चलिए कुछ यहाँ पे पॉइंट्स है देखते हैं। Based on reference meridians bearing is of four terms. अगर हम रेफरेंस की बात करें, रेफरेंस की बात करें तो पिछले लेक्चर में देखे होंगे true bearing, magnetic bearing, grid bearing, arbitrary bearing पढ़े, ठीक है पढ़े। अब आते हैं तो ये तो चारों पढ़ लिए। अब आते हैं दूसरा, based on the direction. Direction के हिसाब से कितने टाइप का होता है, तो डायरेक्शन के हिसाब से दो तरह के होता है। डायरेक्शन के हिसाब से दो तरह के होता है, एक फोर और फॉरवर्ड बेयरिंग होता है जिसको एफ बी के नाम से जानते हैं, और बैक और बैकवर्ड बेयरिंग होता है जिसे बी बी के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो back bearing B dot B, fore bearing F dot B. तो आपको याद रखना है, हम लोग इसी पे काम करने वाले हैं आगे। फोर और फोर बेयरिंग बोलते हैं, फॉरवर्ड बेयरिंग बोलते हैं, बैक और बैकवर्ड बेयरिंग बोलते हैं। हम लोग फोर बेयरिंग बोलते हैं एफ बी, और बैक बेयरिंग बोलते हैं बी बी, ठीक है। फोर बेयरिंग क्या होता है, when bearing of a line is measured along the direction of progress of survey it is known as fore bearing. ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे मान लीजिए कोई ए पॉइंट है, ठीक है, और ये बी पॉइंट है, तो यहाँ से हमको ए से बी मेजर करना है, ए से बी, तो प्रोग्रेस की ओर गए ना, प्रोग्रेस की ओर गए ना, यानी इसको फोर बेरिंग बोलते हैं। अगर बी से ए मेजर करना है, बी से ए मेजर करना है तो उसको बैक बेरिंग बोलते हैं। अगर बी से ए, तो बी से ए मान लीजिए जब कितना डिग्री हो सकता है, नब्बे से कम होगा ना, दो क्वाड्रेंट के बीच में हम नब्बे से डिग्री, तो मान लेते हैं अस्सी डिग्री लेते हैं, तो अस्सी डिग्री पर अगर मेजर कर रहे हैं तो क्या होगा, फोर बेयरिंग होगा। लेकिन यही एंगल कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री प्लस हो जाएगा। तो अगर हम बी से ए मेजर कर रहे हैं तो क्या कहलाएगा, बैक बेयरिंग कहलाएगा। यानी आई होप क्लियर होगा कि ए टू बी जाएँगे तो fore bearing, B to A जाएँगे तो बैक बेयरिंग, ठीक है। तो when bearing of a line is measured along the direction opposite to the progress, progress के अपोजिट डायरेक्शन में देखते हैं तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, बैक बेयरिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है। कुछ रिलेशन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन है दोनों में, रिलेशन बिटवीन फॉरवर्ड और बैकवर्ड में, ठीक है, यानी फोर बेयरिंग और बैक बेयरिंग में दोनों में रिलेशन है। तो आइए देखते हैं बारी बारी से। अगर थीटा का मान 100 डिग्री से 180 डिग्री से कम हो, फोर बेयरिंग का मान 180 डिग्री से कम हो, 180 डिग्री से कहने का मतलब ये सिर्फ इसी लाइन में हो, ठीक है, सिर्फ इसी लाइन में हो, 180 डिग्री इतना ही ना होगा, एक लाइन पे 180 डिग्री इतना ही ना होगा वर्टिकल, देखिएगा ध्यान से, ये वर्टिकल लाइन है, ये वर्टिकल लाइन है, ठीक है। अब यहाँ पे ये लाइन 180 डिग्री, तो अगर इतना ही में अगर लाइज कर रहा है तब क्या केस बनेगा, अगर 180 डिग्री से बड़ा यानी ये पूरा में घूम गया, यहाँ तक आ गया, ठीक है, तब क्या केस होगा। तो आइए बारी बारी से दोनों केस को देखते हैं कैसे होगा, दोनों में रिलेशन देखते हैं। तो ये लाइन है, ये थीटा वन यहाँ से जा रहा है, थीटा वन जा रहा है, ठीक है, थीटा वन जा रहा है। तो थीटा वन यहाँ क्या कहलाया, थीटा वन क्या कहलाया, फोर बेरिंग, क्योंकि थीटा वन से ही जा रहे हैं हम लोग, तो इसको फो, फोर बेरिंग नाम दे दिए। और यहाँ पे कहाँ तक गए, यहाँ तक ये, ये एंगल तक आए, ये एंगल तक, जिसको हम लोग थीटा टू नाम दे दिए, ये थीटा टू हो गया, ठीक है। तो थीटा टू, तो थीटा टू क्या कहलाएगा, बैक बेरिंग। थीटा टू कहाँ से कहाँ होगा बाबू, ध्यान से देखिएगा, हमेशा नॉर्थ से मेजर करना, होल सर्कल बेयरिंग पे चलेंगे, ठीक है। तो नॉर्थ से करना है कहाँ तक, जहाँ तक वो लाइन आया है, तो इस लाइन तक मेजर करेंगे, इसको नाम दे दिए थीटा टू, जिसको हम लोग बैक बेयरिंग के नाम से जानते हैं। बैक बेयरिंग यहाँ क्लियर है, यहाँ तक क्लियर है, चलिए क्लियर है। ये इस कोण के इक्वल इस कोण होगा, आप पढ़े थे दसवां में एकांतर कोण बोलते थे, एकांतरिक कोण बोलते थे ना, ए कोण से ए कोण बराबर होगा तो ये थीटा वन, तो ये भी कितना होगा थीटा वन, ये भी होगा थीटा वन, यानी ये थीटा वन और थीटा टू कहाँ से है, नॉर्थ से यहाँ तक है, यानी दोनों में रिलेशन आप बता सकते हैं थीटा टू किसके बराबर होगा, तो थीटा टू होगा, ये हो गया थीटा वन। ध्यान से देखिएगा, यहाँ ध्यान से देखने की जरूरत है, फिर समझ में नहीं आएगा। ये कितना है थीटा वन, ये है थीटा वन, और ये कितना हो गया, यहाँ से यहाँ कितना होगा एक सौ अस्सी डिग्री, यहाँ एक सौ अस्सी डिग्री। इसको बोर्ड पे बताएँ, इसको बोर्ड पे बताएँ, आइए बोर्ड पे देखिए, आइए बोर्ड पे दिखाते हैं इसको, ठीक है।
देखिए यहाँ पे ए कोई पॉइंट हो गया, ए कोई पॉइंट हो गया, ठीक है। यहाँ से हमको फोर बेरिंग बनाना था, ए हो गया कोई थीटा वन, ए हो गया थीटा वन, ठीक है, और ए हो गया, ए हो गया थीटा टू, ए हो गया थीटा टू, कोई दिक्कत यहाँ तक, कोई दिक्कत, थीटा टू। अब ये थीटा वन तो ये भी एकांतर कौन से ही थीटा वन हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक ओनली थीटा वन हो जाएगा। इसको मिटा के लिखते हैं, हम्म। ये हो गया थीटा टू, छोटा सा देते हैं, ठीक है, ये हो गया थीटा टू। और करते हैं दूसरा पेन से लेते हैं, ये, ये थीटा वन होगा, ये थीटा वन होगा, ठीक है, थीटा वन। तो आपको पता है, आपको पता है यहाँ से कि एक वर्टिकल लाइन पे, नॉर्थ साउथ में देखिएगा, एक वर्टिकल लाइन पे कितना डिग्री होता है, 180 डिग्री होता है, 180 डिग्री, और ये प्लस थीटा वन, यानी थीटा टू का मान किसको किसको जोड़ने पे आएगा, 180 डिग्री प्लस थीटा वन के बराबर होगा। यहाँ से यहाँ 180 डिग्री, और ये प्लस इतना थीटा वन, तो थीटा टू किसके बराबर हो गया, 180 डिग्री प्लस थीटा वन। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे थीटा वन क्या था, थीटा वन क्या था, थीटा वन क्या था, फोर बेयरिंग था, और थीटा टू क्या था, बैक बेयरिंग था। थीटा टू क्या था, बैक बेयरिंग था। दोनों में आप रिलेशन बताइए। तो थीटा टू को यहाँ पे एफ बी बी लिख दे, थीटा टू को बी बी लिख दे, प्लस 180 डिग्री प्लस थीटा वन को क्या लिख दे, फोर बेयरिंग, थीटा वन को क्या लिख दे, फोर बेयरिंग। तो बताइए फोर बेयरिंग और बैक बेयरिंग में रिलेशन क्या आ गया, फोर बेयरिंग और बैक बेयरिंग में रिलेशन क्या आ गया, तो back bearing is equal to fore bearing plus 180 degree, plus 180 degree, कोई दिक्कत। तो back bearing is equal to क्या होता है हमेशा, बैक बेयरिंग is equal to होता है हमेशा फोर बेयरिंग प्लस 180 degree, back bearing is equal to fore bearing plus 180 degree. किसके लिए, जब फोर बेयरिंग का मान कितना हो, लेस देन 180 डिग्री हो, लेस देन 180 डिग्री हो, कोई दिक्कत। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट आते हैं, जब 180 डिग्री से बड़ा हो, इसको मिटा रहे, मिटाते नहीं, बगल में कर देते हैं, ठीक है। चलिए बगल में कर देते हैं यहाँ पे। चलिए अब आते हैं दूसरा, दूसरा आते हैं, यहाँ पे कोई पॉइंट हो गया, ओहो, यहाँ पे कोई पॉइंट हो गया जिसका नाम दे देते हैं डी, ठीक है, डी। और यहाँ एक पॉइंट हो गया जिसका नाम देते हैं सी, क्योंकि 180 डिग्री से ज़्यादा है तो 180 डिग्री से इस पॉइंट पे आ जाएगा। एक सेकेंड रुक जाइए, पहले यहीं से स्टार्ट करते हैं, यहीं से स्टार्ट करते हैं। मान लीजिए ये सी है, ठीक है, कोई ए भी तो हो गया, अब ये सी ले रहा है, तो बोला था 180 डिग्री से ज़्यादा हो, जब फोर बेयरिंग का मान 180 डिग्री से ज़्यादा हो तो इस 180 डिग्री से कौन क्वाड्रेंट में आ जाएगा, इस क्वाड्रेंट में आ जाएंगे ना, 180 डिग्री से ज़्यादा इस क्वाड्रेंट में आ जाएंगे। तो ये क्वाड्रेंट का मान ना मान लेते, क्या मानिएगा, थीटा टू तक हो गया था, थीटा थ्री मान लेते हैं। तो थीटा थ्री फोर बेयरिंग की बात कर रहे हैं, ये फोर बेयरिंग है, थीटा थ्री कितना है, फोर बेयरिंग। सी से डी तक मापना है, सी से डी तक मापना है, सी से डी तक मापना है, ठीक है, सी से डी तक मापना है। तो ये कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ये नॉर्थ से मापना है ना, तो नॉर्थ से ये कितना हो जाएगा, थीटा फोर हो जाएगा, ये थीटा फोर हो जाएगा। ये भी नॉर्थ से ही माप रहे हैं, नॉर्थ से नॉर्थ से नॉर्थ से कितना 180 डिग्री प्लस, यानी 180 डिग्री से ज़्यादा हो, जितना भी ज़्यादा हो, तो इसको मान लीजिए थीटा, थीटा थ्री, ये जो एंगल बना बैक बेयरिंग में जिसको नाम दे देते हैं डी सी डी, ठीक है। तो यहाँ से थी-, थीटा थ्री बराबर, यहाँ थीटा थ्री जो है क्या शो कर रहा है, फोर बेयरिंग शो कर रहा है, और थीटा फोर क्या शो कर रहा है, बैक बेयरिंग शो कर रहा है। तो बताइए यहाँ पे रिलेशन क्या बनेगा, थीटा फोर इजकल टू कितना होगा, थीटा फोर का मान कितना होगा, तो बताइए तो जल्दी से। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं theta four is equal to, theta four is equal to theta three minus एक सौ अस्सी डिग्री लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं, देखिए थीटा थ्री है यहाँ पे, तो ये, ये कितना होगा, ये एंगल कितना होगा, रेड पेन से बनाते हैं यहाँ पे, ये एंगल कितना होगा, ये एंगल कितना होगा, तो 180 माइनस थीटा लिख सकते हैं, अ, ये थीटा माइनस एक सौ अस्सी लिख सकते हैं, थीटा थ्री माइनस एक सौ अस्सी डिग्री, क्योंकि थीटा थ्री यहाँ तक है, ये यहाँ तक 180 होता है, तो थीटा, थीटा थ्री माइनस एक सौ अस्सी डिग्री लिख सकते हैं। हाँ चाहे नहीं, जल्दी से बोलिए, नहीं समझ में आया फिर से देखिए, इसको मिटा के बताते हैं। देखिए यहाँ से ये यहाँ तक यहाँ कितना मान हुआ, ये थीटा थ्री है, यहाँ से यहाँ कितना थीटा थ्री है, हमको ये वाला वैल्यू निकालना है, ये वाला वैल्यू निकालना है, ठीक है, ये वाला वैल्यू निकालना है। तो कितना हो सकता है ये, थीटा थ्री में से 180 घटा दें, थीटा थ्री, ये थीटा थ्री यहाँ तक है टोटल, ठीक है, और उसमें 180 घटा दे, तो 180 घटा दीजिएगा तो कितना बचेगा, ये, ये एंगल कितना बचेगा, थीटा थ्री माइनस एक सौ अस्सी बचेगा। अब ये दोनों एकांतर कोण से क्या सेम होगा, थीटा फोर इजकल टू कितना होगा, ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल दोनों सेम होगा एकांतर कोण से, तो सेम होगा, ठीक है। तो चलिए सेम होगा तो theta four is equal to theta, theta three minus एक सौ अस्सी डिग्री, तो यही हो गया। तो थीटा फोर क्या कहलाया यहाँ पे, थीटा फोर क्या कहलाया, बैक बेरिंग कहलाया, और थीटा थ्री क्या कहलाया, फोर बेरिंग कहलाया, माइनस एक सौ अस्सी डिग्री। तो जब लेस देन होता था, लेस देन एक सौ अस्सी डिग्री, तो बी, ए, फोर बेरिंग, बैक, बैक बेरिंग क्या आ रहा था, जब लेस देन एक सौ अस्सी डिग्री था फोर बेरिंग, तो क्या आ रहा था, फोर बेयरिंग प्लस एक सौ अस्सी डिग्री, प्लस एक सौ अस्सी डिग्री। और जब फोर बेरिंग ग्रेटर देन 180 डिग्री ले रहे थे तो बैक बेरिंग कितना आया, बैक बेरिंग कितना आया, फोर बेरिंग माइनस 180 डिग्री, यानी प-, जो बैक बेरिंग है दोनों में आ सकता है। बैक बेरिंग किसमें आ सकता है, दोनों में आ सकता है, फोर बेयरिंग और प्लस माइनस एक सौ अस्सी डिग्री, प्लस माइनस एक सौ अस्सी डिग्री। तो ये रिलेशन था जो डायरेक्टली याद करना था, लेकिन आपको समझा दिए कि इस तरह से हम लोग लाते हैं इसमें, ठीक है, इस तरह से लाते हैं। तो आई होप समझ में आया होगा, कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा, ठीक है। चलिए हम लोग सेवन लेक्चर पे थे ना, चलिए यहीं पे थे, तो चलिए यहाँ भी एक बार समझा देते हैं कि थीटा वन हो गया, ये थीटा वन हो गया, ठीक है, थीटा वन हो गया ये वाला, तो कितना हो जाएगा ये थीटा वन फोर बेयरिंग कहलाएगा, थीटा टू क्या कहलाएगा, बैक बेयरिंग कहलाएगा, ठीक है, सी से, ठीक है, थीटा टू क्या कहलाएगा यहाँ पे, बैक बेयरिंग कहलाएगा, थीटा वन, ये थीटा वन क्या कहलाएगा, फोर बेयरिंग कहलाएगा, ये थीटा टू क्या कहलाएगा, ये थीटा टू क्या कहलाएगा, बैक बेयरिंग कहलाएगा। तो थीटा टू इजकल टू क्या हो गया, theta two is equal to theta one, कहाँ से, एकांतर कोण से, इसको एकांतरिक कोण ना बोलते हैं, ये कोण और ये कोण बराबर हो गया, ठीक है, तो जो भी बोले, तो थीटा वन ये दोनों से सेम हो गया, तो थीटा टू किसके किसके बराबर हो गया, तो 180 प्लस थीटा वन, यहाँ से यहाँ तक कितना 180 डिग्री आई प्लस थीटा वन, तो ये किसके बराबर है, थीटा टू, तो theta two is equal to theta one plus एक सौ अस्सी degree, theta two back bearing, theta one fore bearing, यानी back bearing is equal to fore bearing plus एक सौ अस्सी डिग्री, कब, जब फोर बेयरिंग का मान 180 डिग्री से कम हो, ठीक है। अब वही चीज आते हैं जब 180 डिग्री से ज्यादा हो, तो ये क्या हो गया, थीटा थ्री हो गया, थीटा थ्री हो गया, ये थीटा फोर हो गया, ठीक है। थीटा थ्री यहाँ पे फोर बेयरिंग है क्योंकि ज्यादा है तो इस क्वाड्रेंट में आ जाएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाएगा, और थीटा फोर क्या हो जाएगा, बैक बेयरिंग इसके लिए हो जाएगा। तो थीटा फोर इजकल टू क्या कहलाएगा, थीटा फोर किसके बराबर होगा, तो थीटा फोर किसके बराबर होगा, आइए देखते हैं। तो यहाँ से आप लिख सकते हैं कि 180 डिग्री, ये 180 डिग्री है और ये थीटा थ्री है, तो इसका मान कितना आ गया, तो ये थीटा थ्री माइनस एक सौ अस्सी डिग्री। अब एक कोण और एक कोण दोनों क्या होगा, आपस में बराबर होगा, तो theta four is equal to theta three minus एक सौ अस्सी डिग्री। थीटा फोर को बैक बेयरिंग, थीटा थ्री था फोर बेयरिंग, तो back bearing is equal to fore bearing minus एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। तो दोनों फोर बेयरिंग और बैक बेयरिंग दोनों प्लस माइनस होता है। एक बार अगर लेस देन है तो फोर बेयरिंग प्लस, और अगर, अ, ग्रेटर देन है तो फोर बेयरिंग माइनस, ठीक है, 180 डिग्री। तो हम कह सकते हैं, कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि बैक बेयरिंग जो होता है फोर बेयरिंग प्लस माइनस एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो ये लेक्चर नंबर 8 में काम देगा, अभी नहीं काम देगा, ठीक है। अभी जो लेक्चर नंबर 7 में छोटा-छोटा प्रॉब्लम करवा रहे हैं, जो समझने लायक क्वेश्चन है, देखिएगा यहाँ से।
A line A B had the magnetic bearing चौवालीस डिग्री तीस मिनट इन ईयर 1910। 1910 में कितना था? चौवालीस डिग्री तीस मिनट था। बेस्ट कहाँ गया? चौवालीस डिग्री तीस मिनट इन द ईयर उन्नीस सौ दस। When declination बाद चार डिग्री तीस मिनट, जब उसका डिक्लाइनेशन चार डिग्री तीस मिनट बचा west, find the magnetic bearing of same line in the year उन्नीस सौ नब्बे। उस सेम लाइन 1990 में कहाँ पे शो करेगा, कितना दूरी पे शो करेगा, कितना डायरेक्शन पे शो करेगा, उसी को निकालना। When there was annual change of six degree eastward, और प्रत्येक साल कितना मिनट का चेंजेज होता है, छः मिनट का चेंजेज होता है। तो वैसे तो समझ में नहीं आया होगा, फिगर बना के समझाते हैं तो समझ में आएगा। कोई भी लाइन था, ये आपका हो गया ट्रू नॉर्थ, ये हो गया आपका ट्रू साउथ, ठीक है, ट्रू साउथ। डिक्लाइनेशन कितना बोला, कहाँ गया दूसरा पेन लेते हैं। डिक्लाइनेशन कितना का बोला, चार डिग्री तीस मिनट का, ठीक है। उन्नीस सौ दस की बात करें तो यहाँ पे डिक्लाइनेशन चार डिग्री तीस मिनट का था वेस्ट की तरफ, तो वेस्ट की तरफ ले लेंगे कितना, चार डिग्री और तीस मिनट, ठीक है। और जो यहाँ पे मैग्नेटिक बेयरिंग था, मैग्नेटिक बेयरिंग था, मैग्नेटिक बेयरिंग था, वो मैग्नेटिक बेयरिंग कितना होगा, मैग्नेटिक बेयरिंग कितना पे है, यहाँ से चौवालीस डिग्री, चौवालीस डिग्री तीस मिनट पे है। कब, 1990 में, सॉरी 1910 में। और बोलता है 1990 में मैग्नेटिक बेयरिंग कितना होगा, मैग्नेटिक बेयरिंग कितना होगा, जब, जब एनुअल चेंज 6 मिनट पर साल होता है, तो 1910 से 1990 के बीच में कितना साल हुआ, 80 साल हुआ। तो 80 इंटू सिक्स कितना हो गया, कितना मिनट हो गया, 80 इंटू सिक्स मिनट कितना हो गया, आठ छः अड़तालीस, चार सौ अस्सी मिनट, ठीक है। 60 से भागा देंगे डिग्री में कन्वर्ट करने के लिए तो कितना हो जाएगा, आठ डिग्री, आठ छः अड़तालीस, आठ डिग्री हो जाएगा, ठीक है। अब बताइए आठ डिग्री यानी अब जो इसका 1990 में जो लाइन बना होगा कहाँ पे लाइन बना होगा, तो 1990 में जो लाइन बना होगा तो मान लीजिए कुछ आठ डिग्री तो चार डिग्री तीस मिनट है, तो मान लीजिए यहाँ पे आया होगा, यहाँ पे ले लेते हैं, यहाँ पे लाइन आया होगा, ये कितना हो गया, यहाँ से यहाँ का वैल्यू कितना हो गया, आठ डिग्री, कितना हो गया, आठ डिग्री। तो बताइए ये कितना बचा, बाकी कितना बचा, तो छत्तीस डिग्री तीस मिनट बचेगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन समझ में आया, पहले क्वेश्चन समझ में आया तो आइए दिखाते हैं क्वेश्चन समझ में आया होगा तो। तो बोल रहा था कि 1910 में मैग्ने जो मैग्नेटिक बेयरिंग था कितना था, चौवालीस डिग्री तीस मिनट था 1990 में, और डिक्लाइनेशन वेस्ट की तरफ कितना था, चार डिग्री तीस मिनट था। तो बोला कि 1990 में बताओ, तो पहले 1990 और 10 के बीच में कितना साल का डिफरेंस है, 80 साल का, और प्रत्येक साल कितना का चेंजेज होता है, 6 मिनट का, तो टोटल कितना हो गया, 480 मिनट। और डिग्री में कन्वर्ट करें तो 8 डिग्री, तो यहाँ से यहाँ का अवरी जो इसका कितना चेंज हो गया, 8 डिग्री पे इसका मैग्नेटिक बेयरिंग हो गया। तो यहाँ से यहाँ चौवालीस डिग्री तीस मिनट था, अब आठ डिग्री इधर घसक गया तो कितना बचा, छत्तीस डिग्री तीस मिनट बचा, ठीक है। चौवालीस में से आठ घटा देंगे, चौवालीस डिग्री में तीस मिनट में से आठ डिग्री घटा देंगे तो ये कितना एंगल बचा, तो छत्तीस डिग्री तीस मिनट बचा, ठीक है।